Hello everyone, good morning. कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी यहाँ पर बहुत बढ़िया हूँ। और आज है sunday और अभी बजे हैं सुबह के आठ और हस्बैंड जा चुके हैं, उनकी सुबह की क्लासेस थी और अब मैं लगी हूँ अपनी sunday स्पेशल जो क्लीनिंग होती है उसके लिए। तो अभी सबसे पहले मैं ना सीढ़ियों पे सफाई कर रही हूँ, झाड़ू लगा रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर वीकली ही सफाई हो पाती है, डेली नहीं हो पाती है। और ये जो सीढ़ियाँ हैं ना मेरी, तो बाहर से होके आती हैं, तो यहाँ पे चूहे वगैरह भी आ जाते हैं। देखिए चूहे ने कितनी गंदगी कर रखी है। तो sunday sunday मैं ये यहाँ पर सफाई करती हूँ। तो यहाँ पर जो सीढ़ी पे जगह होती है ना, यहाँ पर मैंने एक छोटा सा इंडोर गार्डन भी बनाया हुआ है। तो यहाँ पर जो प्लांट्स जितने भी रखे हुए हैं उनके अगर कोई पत्ते वगैरह ख़राब हो रहे हैं तो वो मैं हटा देती हूँ और फिर उसके बाद उनके नीचे की जो ट्रे लगी रहती है उसमें मिट्टी हो जाती है, वो झाड़ देती हूँ। मतलब अच्छे से वीक में एक बार यहाँ पर सफाई हो जाती है। अभी तो थोड़े से प्लांट्स ख़राब भी हो रहे हैं तो मैंने वो गमले भी यहाँ से हटा दिए हैं। और उसके बाद जब मैं अभी नए प्लांट्स लगाऊंगी और अच्छे से इसको ऑर्गेनाइज़ करूँगी तो आपके साथ शेयर करूँगी। तो सीढ़ियों पे सफाई करने के बाद, मतलब झाड़ू वगैरह लगाने के बाद फिर मैं आ गई थी नीचे और नीचे फिर अपनी वही झाड़ू पोछा, मतलब जो रेगुलर क्लीनिंग होती है वो मैंने क्लीनिंग कर ली। और उसके बाद फिर मैं चली गई नहाने। वो सब मैं शूट नहीं कर पाई क्योंकि मेरा फ़ोन ना बैटरी उसमें बहुत कम हो रही थी और अचानक से ऑफ हो गया। तो फिर मैंने नीचे आके फ़ोन को लगाया चार्जिंग पे और फटाफट से सफाई वाला अपना काम जो था वो निपटा लिया। और उसके बाद फिर मैं नहाने चली गई। नहा के अब मैं आ गई हूँ किचन में। आज थोड़ी सी तबीयत भी ठीक नहीं है, कोल्ड वोल्ड हो रहा है थोड़ा सा, आपको आवाज़ से भी पता लग रहा होगा। तो फिर बस अब ये करने के बाद अब मैं आ गई हूँ किचन में नाश्ते की प्रिपरेशन के लिए। आज नाश्ते में बन रहे हैं मटर की चाट। जो मटर होती है ना पीली वाली सूखी मटर, वो मैंने रात को भिगो दी थी और उसको अभी नहाने जाने से पहले मैं बॉईल करने के लिए रख गई थी। तो आज उसी की चाट बन रही है। तो उसके लिए मैंने ना ले ली है प्याज और खीरा, नींबू। आज ना कोई भी सब्जी नहीं है, मतलब टमाटर, हरी मिर्च कुछ भी नहीं है। अभी हस्बैंड गए हुए हैं तो वो बोल गए हैं कि मैं क्लास के बाद मंडी जाके ना सब्जी ले आऊँगा, तो वो बस सब्जी लेने गए हुए हैं, तो वो सब्जी लेके आएंगे आज पूरे वीक के लिए। तो फ़िलहाल मैंने सोचा जो है उसी से ही बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर फटाफट से ना प्याज चॉप कर ली और प्याज, और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ खीरा। खीरा फटाफट से मैं यहाँ पर चॉप कर लूँगी और इसे मिक्स कर दूँगी मटर में। तो ना यहाँ पे प्याज और खीरा चॉप हो गया। उसके बाद अब मैंने यहाँ पर ले लिया ये बर्तन, इसमें अब मैं मिक्स कर दूँगी जो बॉईल की हुई मेरी मटर है, और इसमें डाल दिया मैंने प्याज और खीरा। और इसमें डालेंगे ना मसाले, तो मसाले में बेसिक मसाले वही सारे डलते हैं। इसमें मैं डालूँगी नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा सा गरम मसाला और फिर उसके बाद थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर, चाट मसाला, ये सब डालने के बाद और अच्छे से नींबू मिला के इसको मिक्स कर लेंगे। तो ये चाट बिल्कुल रेडी हो जाएगी।
और अगर चटपटी खाने हैं तो उसमें थोड़ी सी हरी मिर्च भी डालते हैं, लेकिन आज हरी मिर्च है नहीं, कोई भी सब्ज़ी नहीं है, टमाटर भी डालते हैं। तो फिर अब मैंने इसी जो था उसी से ही बना ली। और अगर और चटपटी खानी है तो हरी धनिया की चटनी बना के भी हम खा सकते हैं। और यहाँ पर ये मेरी चाट रेडी हो रही है। अभी के साथ खेलने के लिए वही उसका जो फ्रेंड है वो आ गया है, अंश। दोनों खेल रहे हैं बीच बीच में मेरे पास आके कंप्लेंट भी कर रहा है, कभी कुछ कभी कुछ। तो अब मेरी ये चाट रेडी हो गई थी, मैंने सोचा इसके साथ कुछ बना लेते हैं, पूड़ी या पराठा। तो फिर पूड़ी खाने का मन हो रहा था तो मैंने पूड़ी के लिए फटाफट से आटा मल लिया। अब मैं जब तक ये पूड़ी वगैरह बनाऊँगी तो मे बी हस्बैंड भी आ जाएँगे तो हम लोग साथ में बैठ के नाश्ता कर लेंगे। तो यहाँ पे पूड़ी बनाने के लिए मैंने आटा रेडी कर लिया। आटा रेडी करने के बाद कढ़ाई चढ़ा दी और उसमें डाल दिया ये मैंने मूंगफली का तेल। या तो हम मूंगफली के तेल में बना लेते हैं या फिर सरसों के तेल में बना लेते हैं। रिफाइंड अब बिल्कुल बंद कर रखा है। तो ये मैंने गैस पे कढ़ाई में तेल चढ़ा दिया। तब तक ये तेल गर्म होगा, तब तक मैंने साइड में चढ़ा दी चाय। तो बस ये चाय चढ़ाने के बाद चाय जब तक पकती रहेगी, अब मैं क्या करूँगी ना, पहले पूड़ी का थोड़ी सी लोई बना के रख लूँगी जब तक तेल गर्म होगा। तो लोई बनाऊँगी फटाफट से और फिर बना लूँगी फटाफट से पूड़ी और फिर हम सब बैठ के ना नाश्ता कर लेंगे। तो अब मैं यहाँ पर छोटी छोटी लोई बना के तैयार कर रही हूँ। थोड़ी सी पूड़ी भी तब तक बेल के रख लूँगी जब तक तेल गर्म होगा। तो फिर यहाँ पर ना मैंने ये बना ली थोड़ी सी लोई, पाँच छः लोई बना ली और उसके बाद फिर मैंने पूड़ियाँ बनाना शुरू कर दिया, पूड़ियाँ बेलना शुरू किया। तो तीन चार पूड़ी मेरी बिल गई थी जब तक तेल गर्म हो गया, फिर मैंने पूड़ी सेकना शुरू कर दिया। और जब तक मैं अपना पूड़ी सेक रही थी तब तक ही हस्बैंड भी आ गए थे, उनसे भी मैंने बोला कि आप फटाफट से मुँह हाथ धो के फ्रेश हो जाओ। और बच्चे भी ये अभी खेल, अभी और उसके साथ जो उसका फ्रेंड है अंश, वो दोनों बच्चे खेल रहे थे, तो मैंने उनको भी बोल दिया बेटा आप हैंड वॉश कर लो और उसके बाद अब बैठ के ब्रेकफास्ट करेंगे। तो बस मैंने यहाँ पर पूड़ियाँ सेक ली, पूड़ी मेरी सेकी, तब तक ये लोग रेडी हो गए और फिर फटाफट हमने ना ब्रेकफास्ट लगा लिया और बैठ के ब्रेकफास्ट करने लग गए। ब्रेकफास्ट किया, थोड़ी सी बात वगैरह करी। आज ना प्लान बन रहा था कि गायत्री तपोभूमि चले जाएंगे दर्शन करने के लिए, क्योंकि मम्मी को वहाँ जाना था, आ, मतलब उन्हें कुछ काम था। तो फिर हम लोगों ने प्लान बनाया कि ठीक है गायत्री तपोभूमि में चले जाते हैं दिन में। तो उसके बाद ब्रेकफास्ट वगैरह करने के बाद अब मैं आ गई बाथरूम में। तो ये जो हस्बैंड का लंच बॉक्स ले जाने वाला बैग है, इस बैग को धोना था और अभी का जो स्कूल बैग है वो बहुत गंदा हो रहा था, वो धोना था क्योंकि वो फिर छूट ही जाता है, sunday में ही ये काम हो पाते हैं। तो मैंने दोनों बैग लेके यहाँ पर पानी में सर्फ डाल के ये भिगो दिए और जो बाथरूम में थोड़ा बहुत सामान वगैरह, शैम्पू वगैरह नीचे रखे थे उनको वापस उनकी जगह पर रख दिए। उसके बाद फिर आ गई मैं अभी के नेल्स कट करने के लिए, क्योंकि फिर मुझे याद आ गया कि नेल्स भी बढ़ रहे हैं, नेल्स कट करने हैं, अदरवाइज़ फिर वीक डे में सुबह सुबह ना बहुत ज़्यादा हपड़ तपड़ हो जाती है, सुबह सुबह हो ही नहीं पाता है। तो फिर मैंने यहाँ पर इसके नेल्स कट करना स्टार्ट कर दिया।
अब यहाँ पर इसके नेल्स कट कर दूँगी। हेयर भी बढ़ रहे हैं, लेकिन हेयर कट भी होना है तो देखते हैं आज हो पाता है या नहीं। नहीं हो पाया तो किसी दिन स्कूल से आते हुए मैं इसके हेयर कट करवा दूँगी। तो ये सब काम करने के बाद वापस से मैं आ गई किचन में, कि चाहे sunday हो या मंडे, हमारे किचन के काम तो कभी ख़त्म होते ही नहीं हैं। sunday को सबको छुट्टी मिल जाएगी, लेकिन हमें छुट्टी नहीं मिल सकती। तो फिर मैं आ गई किचन में, क्योंकि अभी अगर दिन में वहाँ जाना था तो फिर जल्दी जल्दी काम भी निपटाने थे, शाम को मेरी क्लास भी है, तो मैंने बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं किया और मैं फटाफट किचन में आ गई। तो ये सब्जी आ गई है, अब सब्जी को मैं सॉर्ट करूँगी शाम को। उससे पहले अभी ये कुछ सामान आया हुआ रखा है, तो ये सामान मुझे रिफ़िल करना है उनके कंटेनर्स में। तो ये सबसे पहले ये अभी के चौकोज़ हैं, तो ये मैं इसको इस वाले कंटेनर में डाल के रख रही हूँ, जिससे कि मतलब ये एयर टाइट कंटेनर रहते हैं ना, तो सीलेंगे भी नहीं और बार बार पैकेट खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इस तरीके से ये मैंने इस कंटेनर में डाल के रख दिया और जो बाकी का बचा हुआ है उसे मैं उसी पैकेट में रबर बैंड लगा के और रख दूँगी, जिससे कि वो अच्छे से सेफ़ बना रहे, सीले वीले ना। तो ये मैंने चौकोस रख दिए। इसके बाद थी किशमिश, और ये किशमिश और बादाम के जो डिब्बे थे ना वो मैंने धो के रख दिए थे, अच्छे से सुखा लिए थे कल ही, तो अब मैं वो उनमें पलट दूँगी। तो इस तरीके से जो भी ये सामान रखा हुआ था ये सब मैंने सब डब्बों में पलटा, और डिब्बों में रखने के बाद, रिफ़िल करने के बाद सारे डिब्बों को मैं जगह पर रख दूँगी। और जो ये पन्नी वगैरह है, इनमें जो छोटी, बहुत छोटी छोटी पन्नी होती है उन्हें तो मैं साथ के साथ फेंक देती हूँ, लेकिन जो थोड़ी बड़ी होती है जो काम आ सकती हैं बाद में, तो उन्हें मैं फ़ोल्ड करके रख लेती हूँ, जिससे कि वो बाद में किसी भी काम आ जाएंगी। तो ये सब इतना काम करने के बाद फिर मैंने ना किचन को समेटना शुरू किया, जो थोड़ा बहुत फैल गई थी नाश्ता बनाने में, किचन को समेटा और फिर उसके बाद मैं मांज लूँगी बर्तन।
फिर उसके बाद में मैं बर्तन धोऊँगी।
तो बस ये देखिए, ये बड़ी सी पन्नी है, इसको मैंने साथ के साथ ना फोल्ड करके रख लिया, और बड़ी पन्नी में ही मैं फ़ोल्ड करके छोटी-छोटी पन्नियाँ भी रख लेती हूँ जो मतलब रीयूज़ हो सकती हैं। तो जितना पॉसिबल हो प्लास्टिक को हम you reuse करें तो सही है, अदरवाइज़ फिर प्लास्टिक वेस्ट तो बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो ही रहा है। तो बस ये सब करने के बाद अब मैं किचन को समेटूँगी और बर्तन धोऊँगी। तो मेरा तो काम चल रहा है किचन में, और इधर जो पापा और बेटे हैं दोनों की आराम से चल रही है मस्ती, कुछ खेल रहे हैं, क्योंकि ऐसे टाइम ना बहुत कम ही मिलता है। बच्चे को भी मन करता है कि मेरे पेरेंट्स मेरे साथ खेलें, तो बस वो दोनों आराम से अब खेल रहे हैं और मैं अपना किचन का काम निपटा रही हूँ।
तो फिर यार लग गई। लग गई। पैर में टच हुई थी, पैर वो पड़ा अंदर किचन में। पैर में टच हो गई थी, पैर में टच हो गई थी, चंपटा राम, चंपटा राम, पैर में टच। उसी ऐसे पटका दी थी। मम्मा मार रही थी पीछे से तुझे, तो मैंने बचा लिया।
इधर इधर लगता था पापा नहीं पापा।
नहीं नहीं हल्का सा भी माना जाएगा भाई। नहीं नहीं माना जाएगा। ऐसे थोड़ी होता है।
इनकी मस्ती तो अभी ऐसी ही चलती रहेगी और मेरा किचन का काम तो मैं अभी अपना किचन का काम निपटा रही हूँ। सारी सब्ज़ी जो है ना वो साइड में रख दी, जिससे कि मैं शाम को देखूँगी कि कैसे क्या करना है, सॉर्ट करना है और कौन सी धो के रखनी है, इस तरीके से कौन सी डायरेक्ट रखनी है। तो यहाँ पर मैंने पूरी पहले तो स्लैब जो है वो खाली कर दी, सफाई कर दी और उसके बाद फिर मैं धोने लगी बर्तन। चल ही रहा था, बर्तन धुल रहे थे और बच्चे और पापा की मस्ती भी जारी थी।
ऐसा था ऐसा था।
तो किचन का काम निपटाने के बाद ना सीधे मैं बाथरूम में आ गई, क्योंकि ये बैग वगैरह धोने थे। अदरवाइज़ अगर लेट धोया तो फिर ना सुबह तक सूखेंगे नहीं, सुबह स्कूल है और आजकल बारिश का भी भरोसा नहीं है कि कब बारिश आ जाए। तो मैं फटाफट से बाथरूम में आ गई बैग धोने के लिए, क्योंकि आज वैसे भी थोड़ा सा लेट हो गया था। संडे को थोड़ा क्लीनिंग का काम एक्स्ट्रा रहता है, बाथरूम की भी सुबह सफाई करी थी, टॉयलेट सीट वगैरह साफ़ की थी, तो इसमें थोड़ा सा ना लेट हो गया था। तो अब मैं ये बैग धोने लग गई तुरंत ही। तो अभी का बैग थोड़ा ज़्यादा गंदा हो रहा था, तो इसमें ना मुझे ब्रश के साथ साथ जहाँ पे जो एरियाज़ ज़्यादा गंदे हो रहे हैं वहाँ पे मैंने ना साबुन भी लगाया, क्योंकि वो खाली ब्रश से भी अच्छे से साफ़ नहीं हो रहा था। तो साबुन लगाया और उसके बाद ब्रश लगाया, ब्रश लगा के फिर मैंने ये धो दिया। और धोने के बाद अब मैं साथ के साथ बाथरूम भी साफ़ कर दूँगी, वाइपर लगा दूँगी। इसके बाद ना अब हम सीधे ना रेडी हो जाएंगे मंदिर जाने के लिए, क्योंकि ना मेरा फोर थर्टी से ना बैचेस भी हैं, तो मंदिर से लौटते हुए ना ये लोग मुझे कोचिंग में ड्रॉप कर देंगे, मैं अपनी क्लासेस ले लूँगी। और हस्बैंड की क्लासेस तो सुबह हो गई हैं, तो इन्हें अब लेनी नहीं है, तो मैं क्लासेस ले लूँगी, फिर मुझे लेने आ जाएगा। फिर उसके बाद ना हमें थोड़ा सा मार्केट भी जाना है, अभी के जो स्कूल यूनिफॉर्म के लिए ब्लैक शूज़ आने हैं तो वो दिला दें। तो इस तरीके से वो सारे काम करने हैं शाम को। तो बस यहाँ पर बाथरूम वगैरह साफ़ कर दिया, साफ़ करके हम लोग रेडी हो गए और पहुँच गए यहाँ पर गायत्री तपोभूमि, गायत्री माता के दर्शन करने के लिए। तो मैंने सोचा मैं आप लोगों को भी दर्शन करा देती हूँ, तो आप लोग माता रानी के दर्शन कीजिए। और बस मैं आज का ब्लॉग यहीं पे ख़त्म करती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। Till then bye bye, take care. और ब्लॉग अच्छा लगा हो, आपको मेरे एफर्ट्स अच्छे लगे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much, thanks for watching.